पाठ पाँच, Sangya Noun. Sangya Noun. किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, प्राणी तथा भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। जैसे रमेश, आम, खिलौना, मिठास, जंगल, लोमड़ी आदि। निम्नलिखित वाक्यों को ध्यान से पढ़ो। आम में मिठास है। यह रमेश का कंप्यूटर है। घर में बिल्ली बैठी है। ऊपर के वाक्यों में आम एक फल का नाम है, मिठास भाव का नाम है, रमेश व्यक्ति का नाम है, कंप्यूटर वस्तु का नाम है, घर स्थान का नाम है, बिल्ली पशु का नाम है। इसी प्रकार संसार में जितने भी जीव जंतु, स्थान और वस्तुएँ हैं तथा हमारे मन में जो भाव उत्पन्न होते हैं उन सभी के नाम होते हैं। ये सभी नाम संज्ञा कहलाते हैं। संज्ञा के भेद, काइंड्स ऑफ नाउन। सामान्य रूप से संज्ञा के तीन भेद माने जाते हैं, परंतु कुछ विद्वान संज्ञा के दो भेद और मानते हैं। इस प्रकार संज्ञा के पांच भेद हो जाते हैं। संज्ञा के भेद: व्यक्तिवाचक संज्ञा प्रॉपर नाउन, जातिवाचक संज्ञा कॉमन नाउन, भाववाचक संज्ञा एब्स्ट्रैक्ट नाउन, समूहवाचक संज्ञा कलेक्टिव नाउन, द्रव्यवाचक संज्ञा मटीरियल नाउन। एक, व्यक्तिवाचक संज्ञा प्रॉपर नाउन। जिन संज्ञा शब्दों से किसी विशेष प्राणी, व्यक्ति, वस्तु, स्थान आदि के नाम का बोध हो उन्हें व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे क ताजमहल आगरा में है, ख मोहन दिल्ली गया। ताजमहल एक विशेष इमारत का नाम है। आगरा एक विशेष शहर, स्थान का नाम है। मोहन एक विशेष व्यक्ति का नाम है। दिल्ली एक विशेष शहर, स्थान का नाम है। अतः ये सभी शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा हैं।
कुछ विशेष। निम्नलिखित शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा हैं। क किसी भी व्यक्ति का नाम, राम, मोहन, रमा, राधा आदि। ख किसी भी नदी, सागर या पर्वत का नाम, गंगा, हिंद महासागर, हिमालय आदि। ग दिनों, महीनों तथा त्योहारों के नाम, रविवार, जनवरी, चैत्र, होली आदि। दो जातिवाचक संज्ञा कॉमन नाउन। जिन संज्ञा शब्दों से एक ही जाति के सभी व्यक्तियों, प्राणियों, वस्तुओं, स्थानों आदि का बोध हो, उन्हें जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे क फूल मत तोड़ो, ख पक्षी उड़ते हैं, ग जंगल में पशु रहते हैं। ऊपर लिखे वाक्यों में फूल, पक्षी, जंगल तथा पशु अपनी पूरी जाति का बोध करा रहे हैं, इसलिए ये जातिवाचक संज्ञा शब्द हैं। ध्यान दीजिए, व्यक्तिवाचक संज्ञा एक नाम विशेष का बोध कराती है, किंतु जातिवाचक संज्ञा संपूर्ण जाति का बोध कराती है। तीन भाववाचक संज्ञा एब्स्ट्रैक्ट नाउन। जिन संज्ञा शब्दों से भाव, गुण, दशा आदि के नाम का बोध हो, उन्हें भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे अच्छाई, बुराई, बचपन, लंबाई, सुंदरता आदि। चार समूहवाचक संज्ञा कलेक्टिव नाउन। जिन संज्ञा शब्दों से समुदाय, समूह या झुंड के नाम का बोध हो, उन्हें समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे कक्षा, सभा, भीड़, सेना आदि। पांच द्रव्यवाचक संज्ञा मटीरियल नाउन। जिन संज्ञा शब्दों से किसी धातु, पदार्थ या द्रव्य के नाम का बोध हो, उन्हें द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे पानी, सोना, लोहा आदि।